नमस्कार everyone, welcome back, you are watching Gnostic. तो आज करेंगे क्वेश्चन और उसके आंसर देखेंगे, ठीक है। तो Prelims के कुछ भी नहीं है, तो जो है उस पर चलते हैं, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चन देखते हैं। पूछा है which of the following Sanskrit play और उसके ऑथर नॉट करेक्टली मैच, ठीक है, इनमें से कौन सा गलत मैच है। तो पहला है सरीपुत्र प्रकारना, अश्वघोषा ने लिखा है क्या? मुद्र राक्षसा, मुद्र राक्षसा विशाख दत्ता ने लिखा है क्या? रत्नावली कालिदास और मरिच कटिका बाय सुदराखा, ठीक है। तो आंसर पे आते हैं डायरेक्टली, ठीक है। पहला सही है अपना, सरीपुत्र प्रकारणा अश्वघोषा ने लिखा है, ठीक है। और मुद्रा राक्षसा विशाख दत्ता ने और मरिच कटिका सुदराखा ने। तो रत्नावली कालिदास जी ने नहीं लिखा, ठीक है, ये अपने तीनों सही हैं, ठीक है। तो रत्नावली किसने लिखा है? ये लिखा है हर्ष वर्धना। कालिदास के क्या थे? तीन थे, मलावी अग्निमित्रा याद है, विक्रम, उर्वशी और शकुंतलम, ये तीन थे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नॉट करेक्टली पूछा है तो यही गलत है। तो स्टेटमेंट दिए, बताना कौन सा इसमें से मैच करता है स्टेटमेंट को, ठीक है। तो है दिस थिएटर, इनमें से कौन सा theatre form exist since tenth century AD, performed by Chakyar and Nambiar caste of Kerala. तो इसका आंसर है कोदियट्टम। कोदियट्टम हालांकि सब टॉपिक था बॉक्स में येलो कलर में, ठीक है, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी आगे देखेंगे मेंस में भी क्वेश्चन आ रखा है इसके ऊपर, ठीक है। अब देखते हैं consider the following statement about Ankiya Naat. तो करेक्ट बोला है, started by Shankara Deva in fourteen century Assam में है क्या, ठीक है। तो आपको तीन चीज़ चेक करनी है, शंकरा देवा, ठीक है, पीरियड और रीजन, नेम पीरियड रीजन, तो ये तीनों सही होनी चाहिए तभी ये स्टेटमेंट सही होगी, ठीक है। और सेकंड स्टेटमेंट है the theatre is based on the life scene of Lord Krishna, तो सेकंड तो सही है, ठीक है। और शंकरा देवा ये भी सही है, आसाम ये भी सही है, फोर्टीन सेंचुरी नहीं है, सिक्सटीन सेंचुरी है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, थर्ड का बी, ठीक है। और आसाम में कहाँ पे था? मजूली आइलैंड, ठीक है। आगे चलते हैं।
Not correctly match, Theyyam Kerala में, बूरा काटा आंध्रा, ठीक है, बायालता कर्नाटका और कुरवंजी उड़ीसा। तो कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? थेयम केरला सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। तो कुरवंजी उड़ीसा नहीं है, दिस इज फ्रॉम तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु में है ये। फोर का डी। आगे चलते हैं। Under this theatre form story of Ramayana are narrated using bow shaped instrument. तो हमने, मैंने बताया भी था बो शेप्ड इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, ठीक है, धनुष बाण, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा है इसमें से? आंसर है इसका है फिफ्थ का वीलुपट्टू, ठीक है। आप रिकॉल कर पा रहे होंगे ये क्या है, musical festival of Kerala and parts of Tamil Nadu, right. चलो आगे चलते हैं। तो फिफ्थ का था बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, in this special theatre form two narrator perform the play where the theme mainly revolve around Lord Shiva. तो दो नरेटर थे, ठीक है, और थीम क्या थी? लॉर्ड शिवाजी। आपको बताना है इसमें से कौन सा है वो, ठीक है। तो डायरेक्ट आंसर पे आते हैं, इसका आंसर है दशकाथिया, उड़ीसा, ठीक है। आपको रिकॉल कर पा रहे हो तो याद होगा, यहाँ पे वुडन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ होता है, ठीक है, वुडन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जिसे क्या कहते हैं, काठिया, ठीक है। चलते हैं आगे। Seventh, consider the following about classical Sanskrit theatre. They always had happy ending, ठीक है, always had happy ending. Protagonist was male, तो दोनों ही सही हैं, ठीक है। Which of the following theatre form find its mention in Sangam literature, ठीक है, तो इसमें से आंसर है थियम, ठीक है, बी। तो ये रहा अपना एट का बी, ये रेफरेंस के लिए, ठीक है। मेंस क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला है write sentence each of the five following tradition theatre form. तो सेंटेंस लिखने हैं आपको इन सब के, ठीक है। तो बंद पत्थर, देखो रीजन बंद पत्थर कौन सा था? जम्मू कश्मीर, ठीक है।
सॉन्ग कहाँ से था? राजस्थान और हरियाणा, ठीक है। जे एन के, राजस्थान, हरियाणा। मच्छ कहाँ से था? आपको याद है? एम एम एम, तो पहला एम था मालवा रीजन, कहाँ से? दूसरा एम था मध्य प्रदेश, ठीक है। तीसरा एम था मैथोलॉजिकल थीम्स, ठीक है, जो कि है महाभारत और रामायण। तो ये सब है, कर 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 लिख लेना पूरा, ठीक है। आगे चलते हैं। यक्षगाना, यक्षगाना क्या है? देखो आप यक्षगाना के बारे में आएगा तो आपको लिखना है oldest theatre tradition, theatre tradition, ठीक है, ओ टी टी कहाँ से था ये? कर्नाटका से, पार्ट्स ऑफ केरला, ठीक है। और विजयनगर एम्पायर एसोसिएटेड है इससे, और इन्फ्लुएंस बाय किससे था? वैष्णव भक्ति मूवमेंट। तो ये सब है, पूरी कहानी पढ़ रखी है हमने, कर लेना, ठीक है। तो where did the following traditional folk theatre originate, तो ये कहाँ कहाँ ओरिजिनेट हुए थे? तमाशा महाराष्ट्र, ठीक है। जतरा कहाँ से था? ईस्टर्न इंडिया से था, ठीक है। कोदियट्टम कहाँ से था? तो ये सब कर लेना एक करके, ठीक है। आगे चलते हैं। What efforts have been made to develop theatre in India, ठीक है। Name any two important person associated with the development of this art, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, घासीराम कोतवाल ये किसने लिखा था, ठीक है। तो ये बेसिकली करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ठीक है। ईयर देखो 1982, और मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ, देखो 1982 में, ठीक है। और घासीराम कोतवाल किससे एसोसिएटेड है? वो है विजय तेंदुलकर जी से, ठीक है। ये हमने पढ़ा था विजय तेंदुलकर जी से, आपको याद है लास्ट में हमने बोला था पी लंकेश, तो ये उनमें से एसोसिएटेड है। इन्होंने 1981 में ना, 91 में इन्होंने एक लव सॉन्ग जिसे कहते हैं बलाड लिखी थी, ठीक है, ऑफ सॉर्ट्स, डिफरेंट सॉर्ट्स, ठीक है। और इनको 1984 में क्या मिला था? पद्म भूषण। तो नेम तो रेकमेंड पहले ही हो जाते हैं, तो ये न्यूज़ में थे, मतलब मेरे कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन मीन्स देख लेते हैं। Sanskrit play became an amalgamation of tradition and religious tradition during ancient time, इसको एक्सप्लेन करें, ठीक है। दूसरा है डिक्लाइन क्या था, ये पूरा टॉपिक करा है हमने, तो लिख देना, ठीक है। डिक्लाइन ठीक है, lyrical work over dramatic work, ठीक है, और एम्बलिशमेंट ऑफ संस्कृत, उसको डेकोरेट कर दी थी, बहुत मासेस के लिए नहीं था। फिर पाली और प्राकृत लैंग्वेज आ गई मासेस के लिए। संस्कृत कहाँ से थी, एसोसिएटेड थी ब्राह्मण्स के लिए फॉर रिलीजियस पर्पज मेनली। तो ये सब कहानी लिख देना, ठीक है। आगे चलते हैं, write brief note on the oldest continuing theatre form of India. तो पहले तो आपको रिकॉल करना पड़ेगा ये है किसके बारे में बात कर रहे हैं। तो ये बात कर रहे हैं कूदियट्टम, ठीक है, कूदियट्टम के बाद बात कर रहे हैं, जिसको और क्या बोलते हैं, कूथियट्टम, ठीक है। तो फिर आगे चलते हैं, write a short note on any five ritual, ठीक है, रिचुअल, एक था रिचुअल, दूसरा था एंटरटेनमेंट, तीसरा था साउथ इंडियन थिएटर। तो अंकिया नाट याद है आपको, ठीक है, तो वही सब है, ठीक है। तो ये आप लिख देना जितने भी थे, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे हम इंडियन पपेट्री, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।